Hello friends, welcome to Learner Dot Com. इस समय हम बैठे हैं Toyota Urban Cruiser Hyryder के hybrid variant के अंदर और हम आपको बताएंगे इसकी सभी settings एंड menu options जो आपको मिलते हैं इसके MID के अंदर, मल्टी इंफॉर्मेशन display के अंदर। तो आपको बता दें कि जो hybrid variant है इसके अंदर आपको कंप्लीट digital display यहाँ पर मिलता है सभी तीनों वेरिएंट्स के अंदर। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या कुछ मिलता है और कैसे आप ऑपरेट कर सकते हैं हर menu आइटम को। तो आपको पहले बता दें, ऑपरेट करने के लिए जो कीज़ दी गई हैं वो स्टीयरिंग व्हील के लेफ्ट हैंड साइड पर दी गई हैं, जिससे कि आप लेफ्ट, राइट, अप, डाउन और ओके के थ्रू menu आइटम्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस समय आप देख रहे हैं सामने आपको डिजिटल स्पीड दिखाई दे रहा है, पार्किंग मोड का इंडिकेशन आ रहा है। और अब बढ़ते हैं menu आइटम्स की तरफ। तो जो पहला menu आइटम आप नीचे देख पा रहे हैं वो है ओडो या Trip Meter. तो इसी के थ्रू आप अप डाउन के थ्रू ओडो या Trip Meter यहाँ से देख सकते हैं। और आप अगर Trip Meter को रीसेट करना चाहें तो किसी भी Trip Meter पर लाकर ओके को प्रेस कर कर रखकर आप इसे रीसेट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले menu आइटम की तरफ, जो कि है एक लीफ जो बना हुआ है। यह है रिलेटेड टू Fuel Economy. तो एवरेज Fuel Economy में आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या Fuel Economy है वो आपको यहाँ पर ग्राफ के थ्रू दिखाई देगी, साथ में नीचे आपको मेंशन भी रहेगी। उसके बाद Range आपको यहाँ देखने को मिलती है कि आपकी गाड़ी में जितना फ्यूल है उतने में आप कितना किलोमीटर गाड़ी को चला सकते हैं। तो क्योंकि ये ब्रांड न्यू व्हीकल है तो यहाँ पर आपको इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन अभी नहीं दिखाई दे रही है। उससे नेक्स्ट स्क्रीन पर अगर आते हैं तो यहाँ पर अगेन Fuel Economy हिस्ट्री आपने को देखने को मिलती है रिलेटेड टू, यह है बेसिकली इंस्टेंट Fuel Economy जो कि आपको प्रीवियस 5, 10 एंड 15 मिनट्स में जो आपकी गाड़ी के थ्रू आपको माइलेज मिली है वो आपको यहाँ पर ग्राफिकल फॉर्म में देखने को मिलती है। नेक्स्ट menu आइटम में आपको टॉप 3 जो Fuel Economy आपको मिली है अभी तक आपके प्रीवियस ड्राइव साइकिल्स में, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो आप जैसे जैसे गाड़ी अब चलाते जाएंगे आपकी जो भी बेस्ट 3 Fuel Economy रिकॉर्ड की गई हैं वो आपको यहाँ first, second and third position पर यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएंगी। और एंड में इस मेन्यू के अंदर आपको मिलता है एनर्जी मॉनिटर, क्योंकि ये एक hybrid variant है तो इसमें आप करंट सोर्स ऑफ ड्राइविंग देख सकते हैं, साथ में आपका hybrid बैटरी का चार्ज कितना है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। बढ़ते हैं अगले आइटम की तरफ जो कि है रिलेटेड टू व्हीकल। इसमें आपको फर्स्ट स्क्रीन में देखने को मिल रहा है Average Speed kilometre per hour. ये भी अगेन इंस्टेंट Average Speed यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, जिसमें लास्ट 5 एंड 10 मिनट्स का Average Driving Speed आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ में ड्राइविंग टाइम का इंडिकेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, जिसे आप रीसेट कर सकते हैं ओके को प्रेस एंड होल्ड कर कर। नेक्स्ट स्क्रीन पर आपको मिल रहा है एक कैलेंडर एंड एक एनालॉग वॉच, जिसे आप एज ए display यूज कर सकते हैं।
उसके बाद है मोशन सेंसर, जिसे भी आप as a display screen use कर सकते हैं, एंड फाइनल ब्लैंक स्क्रीन। तो बेसिकली ये है आपके व्हीकल रिलेटेड इंफॉर्मेशन। उसके बाद बढ़ते हैं अगले स्क्रीन के ऊपर, जो कि है Media रिलेटेड। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं, यहाँ पर आपको सिंपल जो भी आपका करंट Media प्ले हो रहा है आपके इंफोटेनमेंट सिस्टम में, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलेगी। नेक्स्ट स्क्रीन है अलर्ट के लिए, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया न्यू ब्रांड न्यू व्हीकल है, तो इसमें अभी आपको लो फ्यूल का इंडिकेशन आ रहा है, बट किसी भी प्रकार का जो भी वार्निंग इंडिकेशन होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और फाइनली आते हैं settings, जो कि है मेन पार्ट, जिसमें आपको सभी आइटम्स हम आपको डिटेल में समझाएंगे। तो सबसे पहले है ब्राइटनेस, जिसे ओके के थ्रू आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसे आप अपना जो menu आइटम जो सामने digital display है, इसके ब्राइटनेस को यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगली स्क्रीन की तरफ, जो कि है Fuel Economy यूनिट्स। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं kilometre per litre, litre per hundred kilometre and miles per gallon. तो हमारे आपको पता है इंडिया में किलोमीटर पर लीटर ही सेलेक्ट किया जाता है। Then language आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। Fuel Economy को रीसेट कैसे किया जाए उसका आप तरीका यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे ही आप आफ्टर रीफ्यूल, यानी जैसे ही आप फ्यूल डालें तो आपका जो Fuel Economy रिकॉर्ड हुआ है वो रीसेट हो जाए। विथ ट्रिप ए रीसेट, जैसे ही आप Trip Meter ए जो है उसको आप रीसेट करें तो Fuel Economy भी आपकी रीसेट हो जाए। या फिर आप मैनुअली जो Fuel Economy वाली स्क्रीन पर जाकर ओके को प्रेस एंड होल्ड कर कर उसे रीसेट कर सकते हैं। साथ ही टेम्परेचर यूनिट्स यहाँ आपको देखने को मिलती हैं degree Celsius and degree Fahrenheit में। नेक्स्ट है पार्क सेंसर मोड, जिसके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा normal mode and trailer mode. तो नॉर्मल मोड पे इसे आपको रखना है। ट्रेलर मोड सिर्फ तभी यूज किया जाता है अगर आप गाड़ी के पीछे किसी और व्हीकल को टो करते हैं, तो इससे आपके जो रियर पार्किंग सेंसर्स हैं वो डिसेबल हो जाते हैं। Then आते हैं डोर लॉक के ऊपर, जिसमें आप automatic speed door lock unlock ये सब settings यहाँ से कर सकते हैं। तो डोर अनलॉक आपका किस प्रकार हो, ये है ऑल डोर या ड्राइवर डोर। तो अगर आप इसे ऑल डोर पर रखेंगे तो जैसे ही आप अपने रिमोट से व्हीकल को अनलॉक करते हैं सिंगल टाइम, आपके सभी डोर्स अनलॉक हो जाते हैं। या फिर सेफ्टी के तौर पर आप इसे ड्राइवर डोर पर रख सकते हैं, जिसमें कि जब आप एक बार अनलॉक का बटन प्रेस करते हैं तो आपका केवल ड्राइवर डोर ही अनलॉक होता है और दोबारा उसी अनलॉक बटन को प्रेस करने पर सभी डोर्स अनलॉक हो जाते हैं। Then आता है ऑटो लॉक। तो बेसिकली ये स्पीड लॉक है, तो इसे आप मैनुअल पे रखेंगे तो ये काम नहीं करेगा, आपको मैनुअली लॉक करना पड़ेगा। स्पीड सिंक अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आपका जैसे ही व्हीकल 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को क्रॉस करता है आपके सभी डोर्स लॉक हो जाते हैं। और साथ ही गियर शिफ्ट सिंक के अंदर जैसे ही आप पार्किंग मोड से हटाकर ड्राइव मोड पर लगाते हैं व्हीकल को तो आपके सभी डोर्स लॉक हो जाते हैं।
अगेन ऑटो अनलॉक में भी आप इसे सिंक ऑफ कर सकते हैं, इग्निशन ऑफ के साथ इसको लिंक कर सकते हैं, या फिर गियर शिफ्ट सिंक, यानी कि जैसे ही आप अगेन ड्राइव मोड से पार्किंग मोड पर लाते हैं तो आपके सभी डोर्स अनलॉक हो जाएंगे। सायरन को आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। नेक्स्ट है लाइट्स। तो लाइट्स में आप यहाँ से लेन चेंज, पहले है लेन चेंज इंडिकेटर, जिसे कि आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। एम्बिएंट लाइट को यहाँ से आप टर्न ऑन या ऑफ कर सकते हैं, जो कि आपके डैशबोर्ड और आपके डोर ट्रिम्स के पास आपको देखने को मिलेगा। एंड एम्बिएंट लेवल में आप उसका ब्राइटनेस यहाँ से बढ़ा या घटा सकते हैं। Guide me light is basically follow me home जो होता है, उसे आप यहाँ से अनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। इसमें टू कार और टू होम दोनों ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर आप टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जिस तरह से अगर आपने टू कार में आपने सेलेक्ट किया है ट्वेंटी सेकेंड्स, तो जैसे ही रात के समय जब आपका जो हेडलैम्प है वो ऑटो पर होता है और आप व्हीकल को अनलॉक करते हैं तो आपके गाड़ी तक पहुंचने तक 20 सेकंड तक आपके हेडलैम्प्स ऑन रहेंगे और उसके बाद वो टर्न ऑफ हो जाते हैं। सेम वे टू होम के अंदर भी जैसे ही आप गाड़ी से उतरते हैं और गाड़ी को लॉक करते हैं तो जो भी टाइम आप यहाँ पर सेट करते हैं उतने सेकंड्स तक आपके हेडलैम्प्स ऑन रहते हैं। तो मैक्सिमम आप 30 सेकंड्स के लिए सेट कर सकते हैं। आफ्टर 30 सेकंड्स आपके हेडलैम्प्स ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाएंगे। फिर आता है एंटी थेफ्ट। एंटी थेफ्ट के अंदर आप शॉक सेंसर्स की सेंसिटिविटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। पहले यहाँ से आप उसे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अगर आप ऑफ करेंगे तो किसी प्रकार की कोई एक्टिविटी अगर गाड़ी के साथ होती है तो आपका जो शॉक सेंसर है वो काम नहीं करेगा और सायरन नहीं बजेगा। यहाँ पर आपको shock sensor pre and full दो ऑप्शंस मिलते हैं। प्री में आपका जो इनिशियल बीप होता है जब आपका सायरन बजता है, एंड फुल में आपका कॉन्टिन्यूसली जो सायरन बजता रहता है। इन दोनों की सेंसिटिविटी को आप सेलेक्ट कर सकते हैं लेवल वन से लेकर लेवल फिफ्टीन तक। ज़्यादा हाई सेंसिटिविटी सेलेक्ट करने पर आप अगर हल्की सी भी कोई गाड़ी में हलचल होती है तो आपका सायरन बजने लग जाता है। टीपीएमएस है आपका टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, जो कि केवल hybrid variant में ही आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर जाकर आपकी टायर प्रेशर की रीडिंग्स यहाँ से देख सकते हैं। display आइटम के अंदर आपका स्पीडोमीटर, जो कि इस समय आप पीछे देख रहे हैं डिजिटल है, इसे आप एनालॉग भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप चाहें, या फिर आप उसे नॉर्मल डिजिटल जैसा आप रखना चाहें वैसा आप रख सकते हैं।
कार का कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं ताकि आप जब भी डोर ओपन करें तो जो आपको कार का एनिमेशन वहाँ पर देखने को मिलता है वो आपको उसी कलर की कार का देखने को मिले। कैलेंडर का display आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। कैलेंडर का फॉर्मेट यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड मोशन हिस्ट्री का जो display व्हीकल ऑफ होते समय दिखाता है उसे आप यहाँ से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। एनिमेशन में जो वार्निंग है इसे आप ऑफ कर सकते हैं ताकि आपको वार्निंग display यहाँ पर ना आए। हेड अप display जो एच यू डी है, जिसके लिए हमने एक अलग से वीडियो भी बनाई है, उसमें आप क्या-क्या ऑप्शंस देख सकते हैं वो आप सारी settings यहाँ से चेक कर सकते हैं। और एंड में डिफ़ॉल्ट में आप अपने जो भी एम आई डी में हमने settings की हैं उसे आप डिफ़ॉल्ट मोड यानी फैक्ट्री सेटिंग पर सेट कर सकते हैं। तो आई होप इस वीडियो के थ्रू आप सभी ऑप्शंस को डिटेल में जान पाए होंगे और हमने बहुत सारी इस प्रकार की वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड की हैं। उन्हीं सभी वीडियोस को देखते रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you very much for your time.